अच्छा, आपने मेहनत की बात बताई, कितना टाइम लग जाता है लगभग आपको इसका देखभाल करने में?
हमें जी दो घंटे सुबह को और दो शाम को।
दो घंटे सुबह को, दो घंटे शाम को लग जाते हैं।
सुबह शाम को जी हाँ।
अच्छा जी, तो ये बताओ, जैसे आपने आर आई आर जो ब्रीड पाली, इसके बारे में कहीं आपने जांच पड़ताल करी थी या फिर?
जी। हाँ जी, फेसबुक पे चैनल देख देख के जांच करिए जी,
अच्छा जी, फेसबुक पे आप वीडियो देखते रहते थे।
देखते रहे हैं जी।
तो इस जो नस्ल आपने चुनाव किया, ये इस नस्ल की क्या खासियत है?
इसी अंडे में बढ़िया है जी और दाना कम खावे जी, डबल एफ जी से कम दाना खावे
अच्छा अच्छा जी। जी, मैं सैड देख रहा हूँ, सैड भी अच्छा खासा आपने चलो बकरियों के लिए बनाया, तो एक बार ये अब दोनों काम में आ रहा है, चलो बकरी भी इसके अंदर बांध सकते हैं हम, और ये अपनी जो आर आई आर बर्ड ये भी पल रही है इसके अंदर।
जी। हाँ हाँ जी जी।
ये इस पे लगभग आपका कितना खर्चा आ गया और कितने बाई कितने का है ये साइड?
ये है जी 105 फुट लंबाई और <laughs> छप्पन फुट चौड़ाई जी।
अच्छा जी, अच्छा, वो तो आप इसके पूरे बाड़े की वो बता रहे हो लंबाई, मैं उस साइड की बात कर रहा हूँ जो सामने दिख,
हाँ जी हाँ जी। ये है जी चालीस लंबाई और सत्ताईस चौड़ाई जी।
सत्ताईस चौड़ाई है इसकी, चालीस लंबाई सत्ताईस चौड़ाई।
हाँ जी चौड़ाई जी हाँ।
तो लगभग इस पर कितना खर्चा आ गया?
इस पे जी करीबन दो लाख रुपए आ गए।
दो लाख रुपए, क्योंकि आपने पक्का बना रखा है एकदम, लोहे की गाठर लगा रखी है इसके अंदर।
हाँ जी।
अच्छा, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका poultry pan info में। और दोस्तों आज मैं जिस लोकेशन पे आया हूँ उसका गांव का नाम है सीना, जिला पड़ता मेरठ, यूपी के अंदर। यहाँ पे क्या है कि आपको जैसे कि आपको पीछे दिख रहा होगा, यहाँ पे आर आई आर नस्ल के चिक्स पाले हुए हैं, लगभग एक महीना प्लस इनकी एज हो गई है। तो जो फार्मर भाई हैं उनसे हम कंप्लीट इन्फॉर्मेशन लेंगे, भाई इन्होंने इस सिलेक्शन का, जो ये चिक्स की सिलेक्शन है ये क्यों चूज़ करी और किस तरीके से अब इसका पालन कर रहे हैं और क्या क्या मैनेजमेंट है, सारी चीज़ जानेंगे, जो शेड की कॉस्ट है। इसलिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहे। साथ में दोस्तों आपको बता दूं, जो नीचे आपको नंबर दिख रहा है ये मेरे एक व्हाट्सअप ग्रुप है जिसके अंदर बहुत सारे पोल्ट्री फार्मर भाई जुड़े हुए हैं, तो आप भी इसका हिस्सा बन सकते हैं। आपको क्या करना है, अपने स्टेट का नाम और अपने खुद का नाम लिख के मेरे को व्हाट्सएप पे मैसेज कर देना, ताकि मैं आपको ये व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करवा सकूँ, जिससे आपको मार्केटिंग करने में मदद मिलेगी। साथ में जो पोल्ट्री फार्म में बीमारी आती है वो भी आप एक दूसरे पोल्ट्री फार्मर भाई से सीख सकते हैं। बाकी चलिए जो आज की वीडियो उसको यहाँ पे हम कवर करते हैं। नमस्कार जी, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। थोड़ा अपने बारे में और अपनी इस देसी पोल्ट्री फार्म के लोकेशन के बारे में बताएं, जहाँ पे आपने ये आर आई आर जो नस्ल है उसका पालन कर रखा है।
आपका भी जी स्वागत है हमारे फार्म पर आने के लिए।
हाँ जी,
और जी हमने जी ये अंडों के लिए आर आर आई का चुनाव किया है जी।
अच्छा जी,
और यो और मुर्गे जो है जी हम सेल कर देंगे मुर्गे तैयार होने पर।
अच्छा, जो मुर्गे हैं वो सेल कर दोगे और आर आई आर जो मुर्गियां हैं वो आप अंडे के लिए रख लोगे।
हाँ हाँ जी।
अच्छा जी। अच्छा जी, मैं देख रहा हूँ आपने शेड पे भी अच्छा खासा खर्चा लगा रखा है, ठीक है।
हाँ जी।
तो लगभग कितना खर्चा आ गया और इस शेड की क्या कहानी है? ये शेड आपने मुर्गियों के लिए बनाया था या किसी और काम के लिए बनाया था?
ये बनाया तो था जी हमने बकरियों के लिए।
अच्छा अच्छा।
बकरियों का हमारे बात समझ में ना आई तो हम ये आर आर के बच्चे लाए जी अंडों के लिए, अंडे के पर्पज से।
अच्छा जी, बक बकरी में भी प्रॉफिट, बकरी क्यों समझ में नहीं आई आपको?
बकरी जी बस हमारे बढ़िया बच्चे नहीं मिले हमें, तो हमने समझ नहीं बकरियों के भी इतनी, तो मुर्गियों की इसलिए तो हम तो थोड़ा तो सुबह को काम कर रहे हैं, थोड़ा सुबह सांझ को कर रहे हैं जी, थोड़ा हल्का काम है इनका।
अच्छा जी। हाँ हाँ। अच्छा, आप ऑफ कैमरा ये भी बता रहे थे कि बकरियों में मेहनत थोड़ी ज़्यादा थी, अब मैं अब मेरे से इतनी मेहनत होती नहीं है, है ना?
ज़्यादा जी हाँ, मेहनत थोड़ी ज़्यादा। हाँ हाँ, बच्चों में इनमें मुर्गियों में कम है जी।
अच्छा जी। अच्छा, कम है इसके अंदर मेहनत।
हाँ जी।
अच्छा, आपने मेहनत की बात बताई, कितना टाइम लग जाता है लगभग आपको इसका देखभाल करने में?
हमें जी दो घंटे सुबह को और दो शाम को, सुबह शाम को जी हाँ,
दो घंटे सुबह को, दो घंटे शाम को लग जाते हैं। अच्छा जी, तो मतलब कि मेहनत काफ़ी कम है इस काम में।
कम है जी हाँ।
अच्छा अच्छा, मेहनत क्या क्या है इसमें, थोड़ा सा खुल के बताओ आप।
बस जी इनका साफ सफाई का ध्यान रखना है और पानी का और दाने का ध्यान रखना है जी, टाइम से देना है।
हाँ जी। अच्छा अच्छा, दाने की आपने बात करी, आप दाना अभी क्या चला रहे हो इनको?
ये जी फिर स्टार्टर चला रहे जी।
प्री स्टार्टर चला रहे हो।
हाँ जी।
अच्छा अच्छा जी, आप ये कितने दिन के बच्चे लेके आए थे?
हम एक महीने के लाए थे जी।
अच्छा, एक एक दिन का भी चूजा मिलता है, आप एक महीने का क्यों लेके आए?
बस जी हम लेके आए थे, हमें पता ना है जी, जानते ना, बीमारी छोटे बच्चों में ज़्यादा है, इनमें कम आवे बड़ों में जी।
अच्छा जी, मतलब ब्रूडिंग करनी पड़ती है, वो थोड़ी जानकारी नहीं होती है नए फार्मर को।
हाँ जानकारी नहीं थी जी, आगे आगे को देखेंगे, इरादा है जी।
अच्छा अच्छा, आगे आगे को आप छोटे बच्चे लेके आओगे।
हाँ छोटे लाएंगे जी,
अच्छा, तो आप बड़े लेके आए तो आपको थोड़े महंगे भी पड़े होंगे जी।
महंगे पड़े जी। हाँ ये पड़े जी सौ रुपये का बच्चा एक।
क्या रेट में पड़े जी आपको? सौ रुपये का बच्चा कहाँ से लिया था जी आपने?
हाँ जी। ये जी अलीगढ़ से मंगाए जी हमने।
अच्छा, अलीगढ़ से मंगवाए थे आपने।
हाँ जी,
अच्छा, सौ रुपये का काफ़ी महंगा बच्चा पड़ा आपको, है ना? एक एक महीने का तो सौ रुपये में विद डिलीवरी आ गया था आपके यहाँ पे फार्म पे?
काफ़ी महंगा जी। हाँ नहीं जी, डिलीवरी अलग है जी, अलग है जी।
अच्छा, डिलीवरी अलग थी आपकी।
हाँ पाँच हज़ार जी।
अच्छा, कितना किराया लग गया था लगभग? पाँच हज़ार उसके खर्चा लग गया था जो गाड़ी लेके आए थे।
हाँ जी हाँ, गाड़ी जो लाया था जी।
अच्छा, तो ये बताओ, जैसे आपने आर आई आर जो ब्रीड पाली, इसके बारे में कहीं आपने जांच पड़ताल करी थी या फिर?
जी हाँ जी, फेसबुक पे चैनल देख देख के जांच करिए जी,
अच्छा जी, फेसबुक पे आप वीडियो देखते रहते थे।
देखते रहे हैं जी।
तो इस जो नस्ल आपने चुनाव किया, ये इस नस्ल की क्या खासियत है?
इसी अंडे में बढ़िया है जी और दाना कम खावे जी, डबल एफ जी से कम दाना खावे।
अच्छा अच्छा, जैसे आपने डबल एफ जी की बात करी कि डबल एफ जी ज़्यादा दाना खाती है, ये ब्रीड काफ़ी कम दाना खाती है।
हाँ जी, कम खावे जी उसके मुकाबले पे, अंडा भी ज़्यादा देवे जी।
अच्छा, और अंडा भी ज़्यादा देती है। अंडा लगभग साल भर में कितना देती है, मतलब आपने कहीं पढ़ा हो इस बारे में?
ये जी 240 अंडे बताए जी।
240 अंडे।
हाँ जी, साल में।
अच्छा जी। और और इसका जो अंडे का रंग आता है, कुछ इस बारे में भी जानकारी आपको?
बी, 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 बिरोन आता है जी।
ब्राउन जो भूरा जो अंडा होता है एकदम जैसा इसका कलर है।
हाँ हाँ जी, जैसा इसका कलर है जी।
अच्छा जी। अच्छा, आपने लगभग एक महीने का तो आप बच्चा ले गया है और लगभग ये पच्चीस दिन का और हो गया है, लगभग दो महीने के आसपास हो गया।
हाँ जी, 25 दिन का होगा जी। हाँ हाँ, 2 महीने के आसपास होगा जी।
तो आपको ये कैसी वैरायटी लगी? कई की रफ वैरायटी होती है जो एक दूसरे में ज़्यादा शरारत करती हैं।
हमें तो जी बढ़िया लगी। हमने पहले डबल एफ जी पाल लेते थोड़े से बच्चे, तो वो हमें अच्छी नहीं लगी ना।
अच्छा जी। अच्छा, डबल एफ जी अच्छी नहीं लगी। क्या उसमें क्या कमी थी, इसमें क्या खासियत है, बताओ थोड़ा।
बजी वो तो जी मीट के उससे थी, पर्पस से, मीट के उससे मोटी हो जा जी, दाना भी ज़्यादा खावा रही अंडे के पर्पस से देसी नस्ल है जी।
हाँ मीट। हाँ जी। अच्छा, और ये मीट के लिए भी मुर्गा भी इसका अच्छा खासा वजन का चल जाता है, ये भी मालूम है आपको?
हाँ ये मुर्गा भी इसका दो, दो किलो डेढ़ किलो, 3 महीने से ऊपर का डेढ़ किलो का हो जाएगा जी।
अच्छा जी। हाँ जी। अच्छा, मैं देख रहा हूँ आपकी लोकेशन भी अच्छी खासी बढ़िया जगह पे है। यहाँ से आपके घर के सामने से जहाँ पे आपने बना रखा है फार्म, वहाँ से ही आपका सड़क जा रही है।
हाँ जी,
तो इस
हाँ जी, सड़क जा रही जी, नास, नासरपुर सटले को जा रही जी, इंजन नंगला जयसिंहपुर को जा रही।
हाँ जी। अच्छा जी, तो इसका कुछ फ़ायदा मिलेगा लग रहा है आपको?
हाँ जी, फ़ायदा मिलेगा जी। हाँ
यहाँ हम जब आए तब एक भाई था, उसने बताया था कि यहाँ यहाँ पे फार्म है, मतलब उसको मालूम था आपके फार्म का।
हाँ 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 जी, हाँ जी, मालूम था
अच्छा अच्छा, ये जो वैरायटी है ब्राउन कलर है इसका, ठीक है, तो ये मतलब अभी तो चलो अभी दो महीने की हुई है, तो आपको दिखने में कैसी लगती है?
जी।
कोई आता है, कोई कैसा बोलता है कि भाई कैसी वैरायटी है?
बढ़िया बता रहे जी सब।
सब बढ़िया बता रहे हैं।
हाँ
अच्छा, पहली बार में ही आपने अच्छी सिलेक्शन का चुनाव कर लिया। अगर अंडे और मीट के लिए पाली जाए तो ये ड्यूल पर्पस ब्रीड है। ड्यूल पर्पस ब्रीड वो होती है जो अंडे के लिए भी पाली जाती है और मीट के लिए भी पाली जाती है।
हाँ, मीट के लिए जी। हाँ जी, बढ़िया जी।
अच्छा जी, मैं सैड देख रहा हूँ, सैड भी अच्छा खासा आपने चलो बकरियों के लिए बनाया, तो एक बार ये अब दोनों काम में आ रहा है, चलो बकरी भी इसके अंदर बांध सकते हैं हम, और ये अपनी जो आर आई आर बर्ड है ये भी पल रही है इसके अंदर।
जी हाँ हाँ जी जी।
ये इस पे लगभग आपका कितना खर्चा आ गया और कितने बाई कितने का है ये शेड?
ये है जी 105 फुट लंबाई और 56 फुट चौड़ाई जी।
अच्छा जी। अच्छा, वो तो आप इसके पूरे बाड़े की वो बता रहे हो लंबाई, मैं उस साइड की बात कर रहा हूँ जो सामने दिख।
हाँ जी, हाँ जी। ये है जी 40 लंबाई और 27 चौड़ाई जी।
सत्ताईस चौड़ाई है इसकी, चालीस लंबाई सत्ताईस चौड़ाई।
हाँ जी, चौड़ाई जी। हाँ,
तो लगभग इस पर कितना खर्चा आ गया?
इस पे जी करीबन 2 लाख रुपए आ गए।
दो लाख रुपए, क्योंकि आपने पक्का बना रखा है एकदम, लोहे की गाठर लगा रखी है इसके अंदर।
हाँ जी,
अच्छा अच्छा, ये बताओ जो आपका ये शेड है ये कितनी बर्ड का है, कितनी आ सकती है इसके अंदर?
इसमें जी 800 बट आ सके।
आठ सौ बर्ड आ सकती है।
हाँ जी, 800 बट जी।
कहीं से आपने जानकारी ली थी इसके बारे में?
हाँ
अच्छा जी। अच्छा, आप दाने में अभी आपने बताया प्री स्टार्टर खिला रहे हो, ठीक है।
जी। जी।
आपने फिर उसके बाद में भी जैसे अभी कुछ फीड भी मंगवाया, कौन सा फीड मंगवाया?
वो ये गिरेवर गिरेवर जी हाँ।
ग्रोवर मंगाया आपने। अच्छा, तो वो अभी किसी ने सलाह दी थी आपको भाई इस टाइम ग्रोवर फीड देना चाहिए?
हाँ जी हाँ जी, अंडे के लिए पर बस है, अंडे के पर बस।
अच्छा जी, उनको रेडी करने के लिए।
हाँ जी, रेडी करने के लिए।
अच्छा जी। अच्छा, यहाँ पे आपके जैसे कि कोई भी बिजनेस करता है तो पहले उसके बारे में जानकारी लेता है, तो आपने इधर जानकारी जुटाई है भाई किस रेट में आपके इधर एग सेल होता है, किस रेट में आपके इधर मीट सेल होता है इसका desi murgi?
जी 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 हाँ जी सुनो जी, मुर्गा करीबन पाँच सौ रुपये तैयार होने पे जी, और मुर्गी भी करीबन पाँच सौ रुपये की जी, अंडे देती हुई जी चली जाओगी।
हाँ, तो वो उस बारे में बताओ आप। हाँ जी। अच्छा जी। अच्छा, चली जाती है यहाँ पे।
हाँ जी।
अच्छा, अंडे की क्या रेट मिल जाता है यहाँ पे देसी का?
अंडे का जी पंद्रह रुपये से लगा के बीस रुपये तक।
अच्छा जी, ये सर्दियों का रेट है गर्मियों का रेट?
हाँ जी। सर्दियों का जी।
अच्छा, और गर्मियों में?
गर्मियों में दस रुपये जी, दस रुपये।
अच्छा जी, तो यहाँ पे मार्केटिंग की समस्या आपको लग नहीं रहा कि आएगी आपको?
नहीं आवे जी, मार्केट की समस्या नहीं आने जी, बिक जाऊंगे जी।
अच्छा। अच्छा जी। अच्छा, कोई नया फार्मर भाई करना चाहे उसे क्या जानकारी दोगे आप?
भाई यही जानकारी जी, थोड़े से <laughs> थोड़े मुर्गे से चालू करे और अच्छी ब्रीड का चुनाव करे जी।
हाँ, चुनाव करे।
हाँ हाँ जी
अच्छा जी, तो बहुत ही अच्छी जानकारी दीजिए आपने। आप अपना एक बार दोबारा से एड्रेस और एक बार अपना फ़ोन नंबर बता दो, अगर किसी भाई को आपसे कुछ खरीदना हो, है ना, या फिर कोई जानकारी लेना चाहे तो कॉल कर सकता है आपको जानकारी के लिए?
जी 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 हाँ जी बिल्कुल, किसी भी टाइम कर सके जी।
अच्छा। अच्छा जी, देखो जी ऐसा है कि रात को ही फ़ोन आने लग जाएंगे, थोड़ा सा टाइम का ध्यान रखिए, है ना, कोई भी।
हाँ जी, हाँ बस दिन दिन का जी।
हाँ, क्योंकि किसान आदमी थोड़ा मेहनत का काम रहता है, है ना।
हाँ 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 जी।
तो अपना एक बार बता दो एड्रेस।
ये ये जी है ग्राम सीना, जिला मेरठ, तहसील मवाना।
अच्छा जी, नंबर और बता दो अपने।
सत्तर पचपन अट्ठानवे सत्तानवे पंद्रह जी।
अच्छा जी, ये आपके नंबर है जी।
हाँ जी।
आपका ना, नाम और बता दो एक बार।
नाम है जी अल्लाह मेर।
अच्छा जी, आपका नाम अल्लाह मेर है।
हाँ जी।
अच्छा, तो कोई भी भाई कोई जानकारी जुटाना चाहे या इनके फार्म से कुछ खरीदना चाहे, ताकि हमारी कोशिश ये रहती है कि फार्मर से डायरेक्ट कुछ ना कुछ खरीदा जाए ताकि उसको भी मुनाफा मिले।
मुन्ना हाँ जी हाँ जी।
तो धन्यवाद जी।
आपका भी धन्यवाद जी।